Hello guys, welcome back to the channel. आज हम बात करने वाले हैं इस यूनिट के लास्ट टॉपिक के बारे में। बेसिकली जो वो जो लास्ट टॉपिक है रखा है वो है Pumping लेमा। Pumping लेमा तो ये क्या होता है, हमने अभी तक आपसे जो बात की है वो रेगुलर लैंग्वेज के बारे में बात की है। और रेगुलर लैंग्वेज क्या होता है कि इसके रिगार्डिंग कोई ऐसी एक स्ट्रिंग या कोई सेट ऑफ लेटर्स होगा वो जनरेट होगा और वो फाइनाइट ऑटोमेटा जो उसको एक्सेप्ट करेगा, जो भी मशीन होगी वो एक्सेप्ट करेगी। ठीक, तो कुछ लैंग्वेज ऐसी भी होंगी जो ऐसी स्ट्रिंग को जनरेट करेंगी जो मशीन एक्सेप्ट नहीं करेगी। तो it means वो लैंग्वेज कौन सी लैंग्वेज होंगी, अगर वो एक्सेप्ट नहीं हो रही है तो वो रेगुलर लैंग्वेज तो है नहीं। जब वो रेगुलर लैंग्वेज कैटेगरी में नहीं आएंगी तो वो कुछ ना कुछ तो होंगी। तो उस प्रकार की लैंग्वेजेस को हम कहते हैं नॉन रेगुलर लैंग्वेज। ठीक, तो ये क्वेश्चन आ जाता है define the non regular language two marks में कभी कभी। तो भी इसके रिगार्डिंग क्या लिखना है आपको, सिर्फ कि जो स्ट्रिंग इसकी हेल्प से जो स्ट्रिंग जनरेट होंगे अगर वो फाइनाइट ऑटोमे-, फाइनाइट ऑटोमेटा एक्सेप्ट नहीं करता है तो हम उन्हें क्या करेंगे, क्या कह देते हैं, नॉन रेगुलर लैंग्वेज कह देते हैं। ठीक, अब ये तो हो गया थ्योरेटिकल। होता क्या है कि जो हम पंपिंग लेमा बात करने वाले हैं, ये पंपिंग लेमा थ्योरम है, ये, ये डिसाइड करती है या ये, ये बताती है कि जो आपकी जो लैंग्वेज है वो नॉन रेगुलर लैंग्वेज है। ठीक, और बाई चांस जैसे हमने मशीन डिज़ाइन की, नहीं एक्सेप्ट हो रहा तो हम डायरेक्टली कह तो नहीं सकते भैया अपनी अपनी कैपेबिलिटी के अकॉर्डिंग किसी और बंदे ने डिज़ाइन कर दी उसके लिए कोई मशीन। ठीक, तो क्या इसके लिए एक थ्योरम है, अगर, अगर वो थ्योरम सेटिस्फाई करती है तो हम कह सकते हैं कि ये क्या नॉन रेगुलर ग्रामर है। ठीक, तो this theorem can be used, कौन सी theorem, pumping lemma. Pumping lemma theorem can be used to prove that certain regular set and language, regular set या लैंग्वेज आर नॉट रेगुलर. मतलब कि जो पंपिंग लेमा थ्योरम है वो क्या काम करती है, वो सिर्फ ये ही काम करती है जो आपका सेट है या जो आपकी लैंग्वेज है उसको, अ, एज एक तरीके से उसके लिए सर्टिफिकेशन प्रोवाइड करा देना कि ये नॉन रेगुलर है। ठीक, एक, किसी भी चीज़ को दिखाने के लिए सर्टिफिकेट होना चाहिए ना, तो वो क्या है, वो नॉन एक तरीके से पंपिंग लेमा ये चीज़ प्रोवाइड करा देती है। तो अब ये कैसे करते हैं इसके रिगार्डिंग एक न्यूमेरिकल भी देखेंगे हम। We follow the following step, इसके लिए कुछ स्टेप फॉलो करने पड़ते हैं। Assume that given language L is regular. सबसे पहले क्या है, आपको एक लैंग्वेज दे रखी होगी और उसमें ये दे रखा होगा कि प्रूव कीजिए ये क्या है, नॉन रेगुलर लैंग्वेज है। ठीक, तो हम क्या मानते हैं, हमें तो पता नहीं है कि नॉन रेगुलर होता क्या है, हमें आइडिया नहीं है, हमने अभी तक रेगुलर के बारे में पढ़ा है। तो हम उसको क्या है ऐसा कंसीडर कर लेते हैं, लेट जो लैंग्वेज है वो क्या है, रेगुलर है, एज्यूम। ठीक, Let N be the number of state corresponding to the automata. अब जब वो रेगुलर लैंग्वेज हमने मान ली तो उसके रिगार्डिंग कोई ना कोई ऑटोमेटा डिजाइन हो रहा होगा, तो उसमें जो set of number of state होंगी वो क्या है, एन होंगी, ठीक। Select a string W such that length of W should be greater than N, यानी कि अब उसके रिगार्डिंग आपने कोई एक स्ट्रिंग मानी लैंग्वेज के रिगार्डिंग जो आपने रेगुलर लैंग्वेज मान ली है, ठीक। अब उसकी जो स्ट्रिंग की लेंथ होगी तो वो नंबर ऑफ स्टेट से ग्रेटर देन होगी, ठीक। ये है आपकी लेंथ ऑफ स्ट्रिंग और ये है आपकी number of state regarding automata. अब ये सारी कहानी एजम्पशन में चल रही है, ठीक, ओके। और W के रिगार्डिंग आपने एक स्ट्रिंग मान ली एक्स वाई जेड, ये भी लेट में, ठीक। तो होता क्या है, जब आप W के रिगार्डिंग कोई स्ट्रिंग एक्स वाई जेड मानते हैं तो वहाँ क्या होता है, जो आपकी Y है, ये वाला जो Y है, इसकी वैल्यू नल के इक्वल नहीं होनी चाहिए। ये दो बातें हमेशा ध्यान रखनी चाहिए कि नल की वैल्यू, वो सॉरी Y की जो लेंथ है वो नल के इक्वल नहीं होनी चाहिए, और जो एक्स वाई की लेंथ है कंबाइन करके वो less than equals to N. N क्या नंबर ऑफ स्टेट है, और नंबर ऑफ स्टेट कैसे जनरेट होंगी वो आगे आपको न्यूमेरिकल में बताया जाएगा, ठीक। तो find the suitable integers I such that, अगर ये सारी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें हैं तो हम क्या है, एक फॉर्मेट जनरेट होता है वहाँ से एक्स वाई की पावर आई जेड, इस तरीके का एक सीक्वेंस लिखते हैं, एक्स वाई की पावर आई जेड, ये स्टैंडर्ड है। और ये जो सीक्वेंस होता है ये लैंग्वेज को बिलोंग नहीं करता, ये माना एक सीक्वेंस हमने और ये लैंग्वेज को बिलोंग नहीं करेगा, ठीक। तो this contradict our assumption L is non regular. ये अब यहाँ से जो है कॉन्सेप्ट स्टार्ट होता है प्रूव करने का, ये नॉन रेगुलर है, ठीक। नोट पॉइंट है, कुछ नोट पॉइंटों को ध्यान रखिए। ये सारी चीज़ें आपकी जो भी मैंने थ्योरी में बताया ये सारी आपको एकदम न्यूमेरिकल से बहुत इजीली क्लियर हो जाएगी करना क्या है एक्चुअल इस चीज़ में। The crucial part of the procedure X Y की power I Z does not belong to L, ये तो बता दिए, ये किसके लिए, ये कॉन्ट्राडिक्शन है किसका, कि ये नॉन रेगुलर ग्रामर के लिए है, ठीक। In some case we prove X Y की power I Z does not belong to L by taking the length of, पूरे की लेंथ लेके। इन सम केस इसके स्ट्रक्चर, यानी कि कभी कभी एक्स वाई की पावर आई में भी प्रूव कर देते हैं हम, वाई की पावर आई सिंगल भी प्रूव करते हैं, या वाई की पावर आई जेड। और ये सारे सारे ये जैसे जो केस बन रहे हैं, ये केस भी एक ऐसा क्वेश्चन रखा गया है जिसपे ये सारे सारे केस आप क्लियर हो जाएंगे। The decomposition is valid only for string of length will greater than equals to number of state greater than. जो डिकम्पोजिशन है वो जब ही वैलिड माना जाता है, मतलब कि इनको जो हम इस पूरे सेट को जो डिकम्पोज करते हैं उस फॉर्मेट में डिकम्पोज करेंगे कि यहाँ जो लेंथ ऑफ स्ट्रिंग होगी वो ग्रेटर देन एन होनी चाहिए। ठीक, सिर्फ ये चीज़ देखिए। अब यहाँ कुछ न्यूमेरिकल हैं और लास्ट में जैसे क्या है कि पाथ फ्रॉम हमें जब क्यू नॉट से क्यू वन कोई भी पाथ मिल जाएगा, लास्ट में जो हमने एक्स वाई की पावर आई जेड जो माना है, यहाँ पर हम क्या कर लेते हैं लास्ट में I equal to zero assume करके एक्स जेड पे सारी कहानी डिपेंड कर देते हैं। ठीक, अब ये जितनी भी थ्योरी है आपको एक न्यूमेरिकल से क्लियर इजीली हो जाएगी। क्या है, यहाँ मैंने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रखे हैं जो इस टॉपिक से आते हैं, जिसमें है कि पहला क्वेश्चन है ए की पावर एन बी की power n, n is greater than equal to one, W W R, R का मतलब है क्या, रिवर्स, यानी कि ए ए अगर ए बी के फॉर्म में कोई चीज़ है तो बी ए होगा। ठीक, W W A B A B, समझे, ए की power P, P is a prime. ठीक, ये चार क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इस टॉपिक से आने वाले मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पहला न्यूमेरिकल मैं आपको पूरा का पूरा डिटेल में सॉल्व करके दिखाऊंगा, इसके बाद आप इन रिमेनिंग तीन क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक, हमने पहला न्यूमेरिकल लिया है ए की पावर एन बी की power n, n is greater than equal to one. ठीक, तो सबसे पहले क्या मानना है कि we are assuming that given language is regular language, यही तो माना है, और इसके कॉरेस्पॉन्डिंग कोई एटोमेटा होगा और उस एटोमेटा की एन स्टेट होंगी। ठीक, ये सारी चीजें मानी है कि जो लैंग्वेज दे रखी है वो रेगुलर लैंग्वेज है, इसके रिगार्डिंग कोई ऑटोमेटा होगा, उस ऑटोमेटा की एन स्टेट होंगी। और जो स्ट्रिंग है अभी आपको जो रिसेंटली जो स्ट्रिंग दे रखी है वो दे रखी है W equal to A की पावर एन बी की पावर एन। अब ये कहाँ से आया है, ये आपके न्यूमेरिकल का ही पार्ट है। और आपको क्या है, अब इसकी लेंथ निकालनी है, तो लेंथ क्या है, हम इंडिविजुअली एक एक एलिमेंट की निकाल लेते हैं। तो length of W, length of A, length of B. ठीक, ए की पावर एन यानी कि ए जो है एन टाइम्स है, तो लेंथ पता चल रही है कितनी है इसकी, एन होगी, जाहिर सी बात है, रख दिया। बी की पावर एन, लेंथ कितनी है इसकी, एन टाइम्स, लेंथ पता चल रही है एन, एन इंटू एन क्या हो गया, टू की पावर एन। ठीक, ये क्या निकल के आया है, ये लेंथ ऑफ डब्ल्यू निकल के आई है, लेंथ ऑफ डब्ल्यू निकल के आया है टू की पावर एन। तो हमने आपको यहाँ बताया था कि हम आगे काम जब ही बढ़ा सकते हैं जब length of W is greater than equals to N होगा।
तो यहाँ देखा आपने कि W की जो वैल्यू निकल के आई वो टू की पावर एन निकल के आई, ठीक। तो अब क्या है, ये कंडीशन वैलिड है। अब जब ये कंडीशन वैलिड है तो हम इसको क्या है, अब ये पूरे सेट को डिकम्पोज करेंगे। Now we can decompose in three parts as a sub string. जो सभी स्ट्रिंग है ए की पावर एन बी की पावर एन, उसको एक्स वाई जेड के फॉर्मेट में डिवाइड, वो क्या करेंगे, डिकम्पोज करेंगे। तो ये जो क्वेश्चन है ये तीन केस में होगा। तो हम इसका पहला केस डिसाइड करते हैं। ये वाई के अकॉर्डिंग केस बनते हैं जो तीन केस में जो आपको वहां बता रहा था। Now we can decide what the value of y contains, ठीक। तो फर्स्ट टाइप में हमने ये माना है कि y contain only a, जो आपका मिड वाला y है तो ये y जो है a की वैल्यू ही स्टोर करेगा सिर्फ। अब आपको कुल मिला के सिर्फ इतना ध्यान रखना है, फालतू की बातें छोड़ के, कि a की पावर n b की पावर n को तीन ऐसे पार्ट्सों में डिवाइड करना है कि वो कोरिलेवेंट हो एक्स वाई जेड की फॉर्मेट में, ठीक। A की पावर n माना, तो हमने क्या कि y को अभी a दे रखा है, if y contain only a, तो एक a इसको दे दिया, इसको एक नई पावर k असाइन कर दी। ये k कहाँ से आया होगा, जो इसी वाले a का तो कुछ पार्ट होगा, तो पहले पार्ट में से a की पावर n माइनस के निकाल दिया, a की power n minus k into a की power k n minus k plus k, k से k कट गया, a की पावर n। क्या a पे कोई फर्क पड़ा? नहीं पड़ा, इसीलिए यहाँ a की पावर k कर दी, यहाँ a की पावर n माइनस के कर दी, यहाँ के z के पास b की पावर n है ये, ठीक। आगे देखते हैं। अब फिर वहां ये था कि length of y is not equal to null, second step में हमने देखा था। फर्स्ट स्टेप में हमें ध्यान रखना है ग्रेटर देन एन होना चाहिए, देन सेकंड स्टेप, ठीक। तो यहाँ है लेंथ ऑफ वाई ए की पावर के, और के जो माना है वो हमने greater than equal to one माना है, तो नल तो नहीं है, के है, कुछ ना कुछ है, नल नहीं है, और नल की वैल्यू ऑटोमेटा में जीरो नहीं होती, ठीक। अब length of x y calculate की है, एक्स की वैल्यू एन माइनस के थी और वाई की वैल्यू ए की पावर के थी, के से के काटने पर एन निकला, n is equal to n, ठीक है ना। एक्स वाई की वैल्यू हमें एन की इक्वल तो रखनी थी, एन क्या था number of state in automata, और इस क्वेश्चन में जो इस क्वेश्चन के रिगार्डिंग जो नंबर ऑफ स्टेट हमने मानी है एन मानी है, ठीक। तो यहाँ तक आई होप आपको ये पूरा क्वेश्चन समझ में आया होगा। आगे देखते हैं। Now we can put the value of x y z, x y z की जो वैल्यू है एक्स वाई की पावर आई जेड में रखेंगे। ये किसको बिलोंग कर रहा होगा, जेड को, एल को। ये अभी हमने माना है, ऐसा माना है, लेकिन ऐसा होगा नहीं।
ठीक, यही चीज़ हमें प्रूव करनी है, ये ऐसा माना है लेकिन ऐसा होगा नहीं। तो x की वैल्यू थी हमारी a की पावर n माइनस के, y की पावर थी a की पावर k, लेकिन यहाँ i साथ में ऐड किया है तो i को साथ में ऐड कर दिया b की पावर n। क्या किसी लैंग्वेज को बिलोंग कर रहे हैं, for every i is greater than equals to zero. I की वैल्यू को पहली इटरेशन पे ही फॉर सारे आई के लिए था, जीरो पे कर दिया, जीरो पे कर दिया तो इसकी वैल्यू जीरो हो गई और जो स्ट्रिंग बची ए की पावर एन माइनस के बी की पावर एन बची। अब जब ये बात ये ऐसे कह रहा था कि बी की पावर एन कुछ इस प्रकार है और n is greater than equal to one सबके लिए है, जब एन एक से ज़्यादा है या एक के बराबर है तो एन की वैल्यू हमने क्या है थ्री रख ली पहली बार में। अब के की वैल्यू आप कुछ भी रख सकते हैं, ग्रेटर देन वन होगी बस, क्योंकि एन को के किसका पार्ट है एन का। जब एन की वैल्यू किससे वन से ज़्यादा है तो आप वन से ज़्यादा रख सकते हैं, कुछ भी रख सकते हैं इसकी वैल्यू। ठीक, एन से छोटी होगी और वन से ज़्यादा होगी हमेशा। तो हमने यहाँ एन की वैल्यू थ्री मानी है, वन से ज़्यादा के की वैल्यू टू ही हो सकती है। ठीक, ए की वैल्यू थ्री माइनस टू, बी की वैल्यू टू, ए की वैल्यू वन, बी की वैल्यू टू, यानी कि A double B, sorry three है यहाँ पे, सॉरी बी है ना, ट्रिपल बी। ऐसा तो लैंग्वेज में बिलोंग नहीं कर रहा। लैंग्वेज कह रही थी ए की पावर एन बी की power n, n is greater than equals to, it means जब ये एन की वैल्यू बढ़ेगी तो double A double B, triple A triple B ऐसा कुछ जनरेट होगा, लेकिन ऐसा तो इस लैंग्वेज से जनरेट हो ही नहीं रहा। इट मीन्स ये क्या दिखाता है कि that language is not a regular language. ठीक, therefore given language is not a regular language. I hope ये न्यूमेरिकल आपके क्लियर हुआ होगा। ठीक, अभी तक था कि जो y पार्ट है, जो crucial part x y z है, तो y ने a को होल्ड कर रखा था। अब जो केस सेकंड माना है इसके अंदर हमने क्या माना है कि जो y कंटेन ओनली b, इस बार जो y है वो केवल b को होल्ड करेगा। ठीक, यानी कि जो a की पावर n b की पावर n को जो इस प्रकार हमने डिवाइड किया था, यहाँ पर कुछ a की पावर n है ना, अब यहाँ b की पावर n और जो z है वो क्या कंटेन कर लेगा, a की पावर n माइनस के।
नहीं नहीं, ये बी की पावर एन है, ये बी की पावर एन माइनस के। तो ये सेम प्रोसेस किसके लिए? बी के लिए है। और बी से ये सेम प्रोसेस को चलाने के बाद क्या स्ट्रिंग जनरेट हुई? ट्रिपल ए बी। जाहिर सी बात है एन माइनस के इसके जस्ट अपोजिट हो गया। बी के लिए जब बात कर रहे हैं तो वो भी लैंग्वेज का पार्ट नहीं है। ठीक, अब, अब वाई ने कंटेन कर रखा है बोथ ए एंड बी को, बोथ ए एंड बी को, थोड़ा ये समझने लायक है। ठीक, ए की पावर एन, बी की power N, X Y Z तीन चीज में डिकम्पोज हो गया। अब वाई ने ए और बी दोनों को होल्ड कर रखा है, तो ए की टोटल लेंथ थी एन, वाई के पास चली गई थोड़ा सा पोर्शन ए की पावर के, बी की टोटल लेंथ थी एन, वाई के पास चली गई बी की पावर एल, तो इनमें से ही माइनस हुआ होगा ये वाला पोर्शन, जाहिर सी बात है। ठीक, अब हम डायरेक्टली डिकम्पोज करते हैं और स्ट्रिंग मतलब जो कॉम्बिनेशन होता है वो क्या होता है, एक्स वाई की पावर आई जेड बिलोंग करना चाहिए एल को, सारी की सारी वैल्यूज यहाँ लगा दी, आई की वैल्यूज पुट करने के बाद हमें बाई प्रोडक्ट क्या मिला, दिस वन, ये भी नहीं मिलेगा, सिर्फ ये। ठीक, ये सारी चीज़ें मिली। अब जो एन प्लस एल है less than equals to N, ये कहाँ से आया, जो N is greater than N वो कर रहे थे वो वाला। तो यहाँ एल की वैल्यू, लेट एल की वैल्यू क्या कर दी, जीरो। जब यहाँ एल की वैल्यू को जीरो रखेंगे यानी कि कोई पार्ट नहीं था उसका। ठीक, जो के प्लस एल का जो समेशन था वो जीरो के इक्वल था। तो इस वाले पोर्शन से इसकी हेल्प से जो स्ट्रिंग जनरेट होंगी वो ए की पावर एन माइनस के, ए की पावर के आई, बी की पावर एल आई, बी की पावर एन माइनस एल, ये वाला पोर्शन जीरो हुआ। लास्ट में क्या बताया था कि आई की वैल्यू आपको इट, आई की value for every I is greater than equal to zero, यानी कि पहले आप जीरो रखेंगे, देन वन रखेंगे, देन आगे ट्रेड करेगी ये चीज़। लेकिन जीरो पे ही हमें स्ट्रिंग ऐसी मिल जाती है जो कि लैंग्वेज को बिलोंग नहीं करती, तो हम आगे इसको फर्दर कंटिन्यू नहीं करते। ठीक, और पूरा सॉल्व करने के बाद जो लास्ट में जो स्ट्रिंग जनरेट हुई है वो A double B that does not belongs to language. It means हमने क्या एक लैंग्वेज दे रखी थी, उस लैंग्वेज के रिगार्डिंग पंपिंग लेमा लगाया और उससे ये पता चला कि ये तो रेगुलर लैंग्वेज है ही नहीं, ये कैसी लिखी थी, नॉन रेगुलर लैंग्वेज। ठीक, इसके रिगार्डिंग ऑटोमेटेड डिजाइन हो ही नहीं सकता, जो ये पर्टिकुलर लैंग्वेज है ये एक्सेप्ट करेगा ही नहीं कभी। ठीक, थैंक यू। और इसके साथ साथ आपकी यूनिट टू खत्म होती है। धन्यवाद।